नमस्कार प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल के ऊपर। मेरा नाम है Sandeep Jyani. आज के इस सेशन में दोस्तों डिजाइन ऑफ कैनाल्स के बारे में बात करेंगे। कैनाल्स कितने टाइप्स की होती हैं ये इस सेशन में डिस्कस हम नहीं करेंगे। यहाँ पे डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करेंगे कि डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से टाइप्स हमें देखने हैं। बाद में हम नेक्स्ट चैप्टर के अंदर जब हम बात करेंगे रिवर ट्रेनिंग की और रिवर से सोर्स से हमारा पानी फील्ड तक आता है तो तब हमें कैसे कैसे टाइप्स की कैनाल्स देखने को मिलती हैं, तो उसकी बात बाद में करेंगे। अभी हम कैनाल के क्रॉस सेक्शन की या उसके बेड की हमें बात करनी है कि उसे हम किस प्रकार से डिजाइन कर सकते हैं। बिना समय गवाए जल्दी से शुरू करते हैं हमारा सेशन। हमारे दो प्रकार के सेशन हैं दोस्तों, एक यूट्यूब पर हमारी जो सेशन चलते हैं मंडे टू फ्राइडे 9 पीएम, जिसके अंदर अभी Irrigation Engineering पढ़ रहे हैं, और एक app के ऊपर सुबह 9 बजे 11 बजे सेशन होते हैं। app पर अभी जो नया सब्जेक्ट शुरू हुआ था वो है सॉइल मैकेनिक्स, वो हम पढ़ रहे हैं। इसका फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो गया, सेकंड शुरू हो चुका है। तो 9 बजे 11 बजे ये दो सेशन होते हैं। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो app का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, app डाउनलोड कर सकते हैं और आप वहां पर पढ़ सकते हैं। कोड यूज कर सकते हैं आप NEWSTART, जिससे आपको कोर्सेज के प्राइस पर टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ मिलेगा। कैनाल की बात करते हैं दोस्तों। कैनाल क्या है? कैनाल एक ऐसा चैनल है, एक रास्ता है जिसके थ्रू हम पानी लेकर के आते हैं। सोर्स यानी कि जो रिवर थी हमारी, वहां पर जो डैम बना हुआ है उस डैम से लेकर के हम लेकर के आ रहे हैं, हमारा फील्ड तक पानी लेकर के आ रहे हैं। तो उसके अंदर जो मेजर कंट्रीब्यूशन है, जो सबसे ज्यादा मेजर स्ट्रीम है जिसके थ्रू पानी बह करके आएगा, वो रास्ता जो है वो कैनाल कहलाता है। ये किसने बनाई? ये हमने बनाई। रिवर हमने नहीं बनाई, रिवर नेचुरली बनी हुई थी, नेचर ने बनाई रिवर को। लेकिन कैनाल किसने बनाया? कैनाल हमने बनाया। तो जो कैनाल है उसकी बात करेंगे हम यहाँ पर। कैनाल एक ऐसा आर्टिफिशियल चैनल है जिससे हम हमारा वाटर जो है वो ग्राउंड के ऊपर ऊपर लेकर के आते हैं, ट्रेवल करवा के लाते हैं। और इसके लिए कोई मोटर, कोई पंप की जरूरत नहीं पड़ती जो इस वाटर को पंप कर रहा है या प्रेशर से यहां पर भेज रहा है। ये ग्रेविटी के कारण आ रहा है, ये ग्रेविटी के कारण अपने आप फ्लो होकर के आ रहा है। अगर वाटर के टॉप सरफेस पे हम देखेंगे तो यहां पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है। यहां पर कैसा प्रेशर लग रहा है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, यानी कि ये ओपन चैनल है, ओपन चैनल फ्लो इसके अंदर होता है कैनाल के अंदर। यहां पर कैनाल्स का जनरली क्रॉस सेक्शन अगर हम देखें तो वो ट्रेपेजॉइडल होता है। अगर हम बात करेंगे अर्दन कैनाल्स की, तो अर्दन कैनाल्स का जो क्रॉस सेक्शन होता है वो इलिप्टिकल देखने को हमें मिलता है। तो बात करेंगे दोस्तों शुरुआत कहां से हुई उसकी। कैनाल शुरू में कैनाल जो थी वो क्या थी? कैनाल हमने चैनल बना दिया मिट्टी को खोद करके, मिट्टी हटा करके, मिट्टी को एक्सकेवेट करके हमने चैनल्स बना लिए थे और फिर वहां से हम रिवर का पानी बहा करके ला रहे थे हमारे एरियाज के अंदर जहां पे भी हमें इरिगेशन करना था या जिस भी पर्पस के लिए पानी चाहिए था। मेजर पर्पस इरिगेशन ही था, क्योंकि अगर हम बात करें हिस्ट्री की तो हिस्ट्री के अंदर सबसे ज्यादा जो इकोनॉमी का जो हमारा मेन सोर्स था वो क्या था, एग्रीकल्चर ही था। तो एग्रीकल्चर को ग्रो करवाने के लिए कैनाल्स बनाए गए और वो कैनाल तब अर्दन कैनाल होती थी। आज के टाइम पे हमें लाइंड कैनाल देखने को मिलती हैं। कैनाल के सरफेस को लाइन कर दिया जाता है, कवर कर दिया जाता है यहाँ पर। तो पुराने जमाने में ऐसा नहीं होता था, अर्दन कैनाल्स होती थी। तो वहां से चीजें शुरू हुई, वहां से कैनाल का डिजाइन शुरू हुआ कि वो जो मिट्टी की कैनाल भी बनाई जाए, वो अर्दन कैनाल भी वो बनाई जाए, उसका क्रॉस सेक्शन कितना होना चाहिए, उसकी बेड विड्थ कितनी होनी चाहिए, पानी जब बह करके आएगा तो क्या वो उसके आसपास की जो एम्बैंकमेंट थी, वो जो सॉइल थी, उसको अपने साथ इरोजन करवा के ले जाएगा क्या, क्या वो पानी अपने साथ जो सेडिमेंट्स ला रहा है उनको ला करके डिपॉजिट कर देगा क्या। तो ये सारे प्रॉब्लम्स वहां पर थे जिनका सॉल्यूशन हमें अलग अलग थ्योरीज या जो अलग अलग हमें डिजाइन दिए गए उनके अंदर देखने को मिला। वही हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। सो CANAL DESIGN के अंदर हम बात करेंगे on account of erosion in catchment and drainage basin, rivers receive huge quantity of sediments having fine silt, coarse sand and a portion of which enters into the canal also. कहने का अर्थ है कि जहां पर भी एक खूब सारा कैचमेंट एरिया होता है, कैचमेंट एरिया मतलब एक कटोरा मान लीजिए आप, थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर का एरिया है। अब इस कटोरे के अंदर अगर कहीं पे भी पानी गिरेगा तो अल्टीमेटली वो पानी बह करके कहां पे आएगा, जो सबसे नीचे वाले पॉइंट्स है वहीं पर ही तो आएगा। तो एक कैचमेंट एरिया, एक ऐसा एरिया जो कि आसपास एलिवेटेड लैंड से बना हुआ है, आसपास उसके उठी हुई जगह है और इसके आसपास उठी हुई जगह है, और ये जो उठी हुई जगह थी इनके बीच बीच का एरिया जो होगा, अब यहां का पानी बह करके इस तरफ आ गया, यहां का पानी बह के इस तरफ आ गया एंड सो ऑन। तो इनके बीच में ये रिवर बनती है, ये स्ट्रीम्स बनती हैं। जब ये पानी बह करके आया कि किसी भी फॉर्म के अंदर, चाहे आप बात कर लीजिए कि जब माउंटेन्स पे होता है तो ग्लेशियर्स मेल्ट होते हैं, आइस मेल्ट होती है, वहां से पानी आ रहा है। अगर आप बात कर लीजिए थोड़ा और नीचे आएंगे प्लेन्स के अंदर या फिर प्लेन से ऊपर बोल्डर रीजन में बात करेंगे तो वहां पे अगर बारिश हो रही है तो बारिश का पानी आसपास से आकर के इस रिवर के अंदर मिल रहा है। तो किसी भी फॉर्म में वाटर जब ऐड होता है रिवर के अंदर तो वो अपने साथ बहुत सारे पार्टिकल्स लेकर के आता है, सेडिमेंट्स लेकर के आता है, और वो सेडिमेंट्स इस रिवर के अंदर आ गए। अब इस रिवर का पानी अगर कैनाल में लेकर के जाएंगे हम तो कैनाल के अंदर भी आ जाएंगे। रिवर बहती बहती आगे जैसे जैसे जाएगी तो रिवर का फ्लड अगर बढ़ जाएगा, यानी कि वो अपने आसपास के एरिया के अंदर भी फ्लो करना शुरू कर देगी। पहले वो यहां तक फ्लो कर रही थी, अब वो यहां भी फ्लो करना शुरू कर देगी, तो वो अपने साथ आसपास के सेडिमेंट्स और लेती हुई चली जाएगी और वही सेडिमेंट्स आगे हमारी कैनाल में भी चले जाते हैं। तो इन्हीं के एक प्रॉब्लम को एड्रेस करना है हमें कैनाल के डिजाइन में कि ये जो सेडिमेंट्स के कारण हमारे कैनाल के क्रॉस सेक्शन जो चेंज हो जाते थे, सेडिमेंट डिपॉजिट हो गया यानी कि सिल्टिंग हो गई, वहां पर एकत्रित हो गया काफी सारा सिल्ट। अगर वहां से बहुत ज्यादा मटेरियल तेज वेलोसिटी के कारण, पानी की हैवी वेलोसिटी के कारण आगे बह करके जा रहा है तो वो भी हमारे लिए एक प्रॉब्लम हो गई, तो उसका भी हमें सॉल्यूशन चाहिए। सो, हमें ये देखना होगा कि जो पानी आ रहा है उसकी वेलोसिटी क्या है, उसके अंदर सिल्ट का कंटेंट कितना है, सिल्ट का टाइप क्या है, क्या सारे पार्टिकल एक जैसे हैं, क्या डिफरेंट डिफरेंट है, क्या जो हमारा चैनल है उस चैनल की बेड जो है, अब ये हमारे पास चैनल हुआ लेट से, अब इस चैनल की बेड विड्थ क्या सेम रही है, क्या इसके अंदर डेप्थ ऑफ फ्लो, जो वाटर की डेप्थ है जो फ्लो हो रहा है, क्या वो सेम रह रहा है, क्या साइड स्लोप इतना ही रह रहा है, क्या इसका ओवरऑल क्रॉस सेक्शन चेंज नहीं हो रहा, क्या ट्रेपेजॉइडल से इलिप्टिकल की तरफ नहीं बढ़ रहा, क्या क्या इसका जो बेड था इस चैनल का, इस कैनाल का जो बेड था, क्या इस बेड का स्लोप चेंज नहीं हो रहा क्या। तो ये सारी चीजें हमें देखनी होगी कैनाल के डिजाइन के अंदर। अब ये सब पढ़ने से पहले हमें जानना पड़ेगा कि कैनाल के टाइप्स क्या क्या है। पहला हो सकता है कि कैनाल का जो चैनल है वो रिजिड बाउंड्री हो। रिजिड बाउंड्री का मतलब लाइंड कैनाल हो। हमने कंक्रीट से, ब्रिक से, किसी भी फॉर्म के अंदर यहाँ पर कैनाल को एक कवरिंग प्रोवाइड कर दी है जिससे कि ये बहता हुआ पानी आसपास का जो मटेरियल था, सॉइल जो थी, उसको अपने साथ न लेकर के चला जाए। तो यहाँ पे हमने रिजिड बाउंड्री चैनल बोला। और इसके क्या क्या फायदे हैं, जब कैनाल के अंदर वाटर फ्लो करेगा, अर्दन कैनाल्स में क्या होता है, अर्दन कैनाल्स के कारण के अंदर सीपेज से पानी जो है वो रिसाव करता हुआ, सॉइल के अंदर बहुत सारे पोर्स होते हैं, उन पोर्स के थ्रू ट्रेवल करता करता बाहर चला जाता है। तो जिसके कारण ये कैनाल जो जा रही थी, यहां से सीपेज से पानी बाहर जाएगा, कुछ टाइम तक तो हेल्प करेगा आसपास के प्लांट्स को, क्रॉप्स को, कि सीपेज के थ्रू यहां पर अंडर वाटर जो अंडर ग्राउंड ड्रेनेज हो रहा है ना, नीचे नीचे पानी बह रहा है, तो वो कुछ हद तक तो हेल्प करेगा। लेकिन बहुत ज्यादा सीपेज अगर होने लग जाएगा तो यहाँ जो है, यहाँ की इस तरफ की सॉइल जो है उसको वाटर लॉक भी कर सकता है वो, तो वो हमारे लिए इशू भी क्रिएट कर देगा। फिर इस कैनाल की जो कैपेसिटी थी, जितना ये वाटर कैरी करके ले जा सकती थी, वो रिड्यूस हो जाएगी। लॉसेस ज्यादा बढ़ गए ना, पानी आधा तो इधर उधर सीपेज के थ्रू ही लॉस हो जा रहा है। तो आगे टेल एंड पे एक होता है कैनाल का हेड, एक होता है टेल। तो जो टेल एंड पे अगर हम देखेंगे तो वहां तक उतना पानी पहुंच नहीं पाएगा जितने की जरूरत थी या जितने के लिए डिजाइन हमने किया था। इसीलिए रिजिड बाउंड्री चैनल्स हमने बनाने शुरू कर दिए। लेकिन उससे पहले अर्दन कैनाल्स ही थी, मिट्टी वाली कैनाल्स ही थी। तो रिजिड बाउंड्री चैनल्स के अंदर सरफेस जो होता है चैनल का, उसको लाइंड कर दिया जाता है यहाँ पर। अब क्योंकि यहाँ पर कोई इस प्रकार का सिनेरियो है नहीं कि यहाँ की सॉइल की स्काउरिंग हो जाए। स्काउर होना और सिल्ट होने का मतलब क्या है? सिल्ट होना तो मतलब डिपॉजिट होना, सिल्टिंग होना मतलब डिपॉजिट हो जाए मटेरियल आकर के कहीं पे। स्काउरिंग होने का मतलब कि यहां से मटेरियल उठ करके आगे चलता चला जाए, यहां से मटेरियल उठ करके आगे चलता चला जाए, तो उसे बोलते हैं स्काउरिंग। तो यहां पर स्काउरिंग का कोई सिनेरियो है नहीं, क्योंकि ये चैनल जो है वो रिजिड है। ये चैनल क्या है? रिजिड बाउंड्री वाला चैनल है, स्काउरिंग इसकी होगी नहीं। अनटिल अनलेस हमने जो चैनल की लाइनिंग के लिए मटेरियल यूज़ किया है वो बहुत बेकार क्वालिटी का यूज़ कर लिया तो बात अलग है, लेकिन अगर अच्छी क्वालिटी यूज़ करेंगे, अच्छे स्टैंडर्ड से इसे बनाया जाएगा, तो ये बहते हुए पानी के कारण यहाँ से कुछ इरोजन तो नहीं होगा। सिल्टिंग की बात करेंगे, क्योंकि ये इरोजन नहीं होगा तो आगे कहीं ना कहीं अगर सिल्ट डिपॉजिट हो भी गई थी तो हमने वहां पर सिल्ट एक्सट्रैक्टर्स या फिर सिल्ट एक्सक्लूडर्स यूज कर लेते हैं, उनसे हटा लेते हैं, तो काफी तो वहीं हट जाएगी। कुछ जो है वो अपर रीजन्स के अंदर ही, अपस्ट्रीम्स के अंदर ही जाके सेटल हो जाएंगे। प्रोसेस क्या होता है ओवरऑल सिल्टिंग और स्काउरिंग का? कुछ सिल्ट आकर के डिपॉजिट हो जाती है, कुछ इरोजन के कारण वहां से हट करके आगे चली जाती है, तो इस कारण से वाटर में सस्पेंशन में सिल्ट मेंटेन्ड रहती है। लेकिन रिजिड बाउंड्री चैनल के अंदर ओवरऑल ये प्रोसेस रिड्यूस हो जाता है इस बाउंड्री के कारण।
In such channel velocity of flow is high which does not allow deposition of silt. एक फैक्टर ये भी होता है कि ये पानी बहुत तेज वेलोसिटी से बहेगा Rigid boundary channel के अंदर, तो इस वजह से पार्टिकल्स को सेटल होने के लिए समय ही नहीं मिलेगा। जब भी हमारे पास कोई पानी होता है जिस पानी के अंदर सेडिमेंट्स देखने को मिलते हैं हमें, थोड़ा सा गंदा पानी होता है, तो उसको क्या बोल दिया जाता है कि इसको स्टिल रख दो, इसको एज it is रख दो, इसके पार्टिकल्स को सेटल होने दो। आपने अक्सर देखा होगा ना कि घर पे कोई भी आपका वाटर टैंक भी है, अगर उसके अंदर आपको कहीं सस्पेंडेड पार्टिकल्स देखने को मिलते हैं तो पोटेशियम परमैंगनेट उसके अंदर ऐड कर देते हैं आप, या एलम ऐड कर देते हैं, फिर बोल देते हैं कि इसको छोड़ दो कुछ समय के लिए, इसको हिलाओ मत, इसके अंदर मूवमेंट मत अलाउ करो, तो धीरे धीरे सेडिमेंट सेटल हो जाते हैं, पार्टिकल सेटल डाउन हो जाते हैं। वो सेटल डाउन कब होते हैं? जब वहां पर कोई टर्बुलेंस नहीं होता है, जब कोई डिस्टर्बेंस नहीं होता है। लेकिन ये बहता हुआ पानी तो पार्टिकल्स को सेटल ही नहीं होने देगा, आगे निकाल करके ले जाएगा इनको यहाँ पर। तो इस केस में सेडिमेंट्स का डिपोजिशन या फिर इनकी स्काउरिंग या फिर इनका ट्रांसपोर्टेशन बहुत कम होता है as compare to other channels. अब Unlined channels दूसरे प्रकार के आते हैं, Unlined channel. इन दोनों में मेजर डिफरेंस ये जो लाइंड या फिर Rigid boundary channel थे और Unlined channel है, इनमें मेजर सा डिफरेंस हम बता देते हैं on the basis of who covered the canal. हमने किया, आर्टिफिशियली किया, तो हमने बोल दिया कि वो Rigid boundary channel है। अगर नेचुरली अवेलेबल है तो हम बोल देंगे उसको कि वो Unlined channel है, नेचुरल मटेरियल से बना हुआ है। जैसे कि अगर सिंपल सॉइल के अंदर कैनाल बह रही थी तो हम इसे बोल देंगे कि ये Unlined कैनाल है, एलुवियल टाइप की है। अगर हम ऐसे बोले कि कोई ग्रेवली या बोल्डर या कंकर पत्थर या फिर ये कह लीजिए नेचुरल ऐसा मटेरियल अवेलेबल था जो खुद स्काउरिंग ना शो करे इतनी, जैसे रॉक्स के पार्टी, अगर रॉक्स हैं, रॉक्स या स्टोन्स अगर प्रेजेंट है तो स्टोन्स की स्काउरिंग तो नहीं होगी, अगर इसके बेड के आसपास स्टोन्स प्रेजेंट होंगे तो उनकी स्काउरिंग तो नहीं होगी। तो इसी बेसिस पे हम इनको कैटेगराइज कर देते हैं। Unlined channels is the one which has the surface of natural material through which it is constructed and it is not provided with a lining on its surface. कोई लाइनिंग इसके सरफेस पे हम नहीं प्रोवाइड करते हैं। In this, the quantity of silt varies from section to section due to scouring of bed and sides of the channel as well as due to silting. कि पार्टिकल्स आकर के, ये देखिए यहाँ पर आकर के काफी ज्यादा सिल्टिंग हो गई, डिपॉजिट हो गए। अगर पार्टिकल्स बहुत ज्यादा डिपॉजिट हो जाते हैं तो अब इसका क्रॉस सेक्शन जो था, जो इसका क्रॉस सेक्शन पहले था, अब वो चेंज हो जाएगा, कुछ और बन जाएगा यहाँ पर सिल्टिंग के कारण। कुछ यहाँ पर बहते हुए पानी के कारण स्काउरिंग हो जाएगी, यहाँ से पार्टिकल्स हट जाएंगे, तो वो सिल्टिंग और स्काउरिंग के कारण यहाँ पर चैनल का क्रॉस सेक्शन चेंज हो रहा है, उसकी बेड विड्थ चेंज हो रही है, उसके साइड्स जो है वो चेंज हो रही है, बेड का स्लोप, ये जो बेड प्रेजेंट था जिसके ऊपर पानी बह रहा था उसका स्लोप भी चेंज होता चला जाएगा।
तो अगर वेलोसिटी बहुत कम हो जाती है, पानी अगर बहुत धीमी गति से बहेगा तो क्या होगा, पार्टिकल्स को सेटल करने का समय मिल जाएगा, तो सिल्टिंग ज़्यादा होगी। अगर वाटर बहुत तेज वेलोसिटी से फ्लो करेगा तो उस केस में यहाँ पर जो पार्टिकल सेटल हुए हैं उनको भी वो इरोड करके ले जाएगा। तो हाई वेलोसिटी के कारण तो स्काउरिंग होती है, लो वेलोसिटी के कारण क्या हो जाती है, सिल्टिंग हो जाती है। तो ये मेजर सी बात है Unlined channels के लिए। अब Unlined channels में किया क्या जाए भाई साहब, करेंगे क्या हम? हम ये चाहेंगे कि ना तो सिल्टिंग हो ना स्काउरिंग हो, हम चाहेंगे कि ना तो पार्टिकल्स आकर के सेटल हो ना ही वहां से हटें, सिल्टिंग और स्काउरिंग दोनों ही ना हो। तो क्या ये पॉसिबल है कि वाटर से आप सेडिमेंट्स को हटा ही दो? पॉसिबल नहीं है कि हम सारे के सारे पार्टिकल्स या जो सेडिमेंट्स वाटर के अंदर प्रेजेंट थे उनको हटा पाएं, ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो फिर क्या करें? तो हम ये कर सकते हैं कि हमारा वाटर जो है उसको कुछ इस तरीके से, हमारे चैनल को कुछ इस तरीके से हमें डिजाइन करना पड़ेगा जिससे कि जितने पार्टिकल्स आकर के किसी जगह सेटल हो रहे हैं उतने ही पार्टिकल वहां से उठ करके चले जा रहे हैं, तो वो मेंटेन रहे, वो एक इक्विलिब्रियम मेंटेन रहे, तब हम बोल देंगे कि हाँ ये चैनल जो है हमने डिजाइन सही तरीके से कर दिया है, अब ये चैनल स्टेबल रहेगा। अब इस चैनल के अंदर ऐसा नहीं होगा कि बार बार उसका क्रॉस सेक्शन चेंज हो रहा है, उसकी बेड विड्थ, बेड स्लोप ये सब चेंज हो रहे हैं। हाँ, जब कैनाल बनाई जाती है, जब एक अर्दन कैनाल, मिट्टी वाली कैनाल की बातें हो रही है यहाँ पर, सिल्टिंग, स्काउरिंग और ये जो रिजाइम चैनल्स की बात करेंगे तो उस केस में, तो जब एक कैनाल बनाई जाती है, अर्दन कैनाल मान लीजिए आप चले गए हैं नाइनटीन फोर्टीज़ में, थर्टीज़ में, अब आपको कैनाल बनाने के लिए कहा गया। अब आप कैनाल जब बनाएंगे तो आपने मिट्टी से बनाई है ये कैनाल, आपने कोई कॉन्क्रीट का यूज़ नहीं किया, ब्रिक्स का यूज़ नहीं किया, मिट्टी से बनाई आपने यहाँ पर। अब ये कैनाल अगर आपने बना दी, थोड़े टाइम बाद आप देखेंगे इसकी बेड विड्थ चेंज हो जाएगी, बेड की विड्थ कुछ ऐसे मान लीजिए, ये साइड स्लोप्स हैं, यहाँ पर भी स्काउरिंग हो जाएगी कुछ ऐसे मान लीजिए। कुछ समय बाद देखेंगे तो हो सकता है ये ऐसा चैनल बन जाए, कुछ समय बाद देखेंगे तो ऐसा बन जाए, तो ये चेंज होता रहता है। तो ये अपने आप को नेचर का एक तरीका है एडजस्ट करने का, ये जो वाटर का फ्लो है इसको एडजस्ट करने का नेचर का भी एक अपना तरीका है, जिसको बाद में लेसी ने भी एड्रेस किया था कि वो एक रिजाइम कंडीशन में आ जाने की कोशिश करता है कि वो अपनी बेड विड्थ को, साइड्स को और जो डेप्थ ऑफ फ्लो है और बेड का जो स्लोप है, इन सारी चीजों को वो कंट्रोल करते हैं। मैं कौन-कौन से पैरामीटर बोल रहा हूं एक बार दोबारा से देख लीजिए। सबसे पहले तो बेड की विड्थ आ गई, फिर ये साइड स्लोप्स आ गए, फिर उसके बाद अगर हम along the length of canal चलते हैं तो कैनाल की लेंथ के अलोंग देखें तो ये पानी अगर यहां से यहां बह करके आएगा तो क्यों आएगा? ये इसलिए आएगा क्योंकि इस पॉइंट ए के रिस्पेक्ट में ये वाला पॉइंट बी कुछ हाइट के ऊपर प्रेजेंट है, यहां पर बेड का स्लोप प्रेजेंट है, ये जो बेड है, ये जो कैनाल का बेड है, इसके ऊपर कुछ ना कुछ स्लोप प्रेजेंट था, तो ये बेड का स्लोप भी एडजस्ट होता है जिसके कारण ये पानी बह करके आ रहा है। तो एक मैंने बोला कि ये बेड की विड्थ, फिर ये यहाँ पे बेड का स्लोप, फिर हमने बोला कि ये जो साइड्स हो गई, फिर हमने बोला कि इसके अंदर जो पानी बहता हुआ जाएगा, जितना डेप्थ ऑफ वाटर प्रेजेंट होगा इसके अंदर, ये so depth of flow, width of the channel, sides of the channel, side slope of the channel, bed slope, ये सारे वो पैरामीटर्स हैं जिनको बाद में जाकर के हमने बोला कि ये अपने आप में एडजस्ट होके कुछ ऐसे हो जाएं कि अब हमें जो डिस्चार्ज मिल रहा है वो कांस्टेंट मिल रहा है, जो सिल्ट्स पार्टिकल्स जितने सेटल हो रहे हैं उतने ही वहां से हट रहे हैं, कोई और पैरामीटर यहाँ पर डेप्थ विड्थ कुछ भी चेंज ना हो, तो तब हम बोल देते हैं कि अब ये एक स्टेबल चैनल बन गया। तो ये बातें तो आई बहुत बाद में, उनसे पहले क्या आया? उनसे पहले सिर्फ इतना बताया गया हमें कि एक ऐसा चैनल जिसके अंदर सिल्टिंग ना हो, स्काउरिंग ना हो, तो वो अच्छा चैनल है, वो स्टेबल चैनल है। फिर हमने बोल दिया कि या फिर ऐसा हो जाए कि जितने पार्टिकल्स आकर के सेटल हो रहे हैं उतने ही हट जाए, तो वो अच्छा चैनल है। फिर हमने बोलना शुरू कर दिया कि बेड विड्थ और स्लोप जो है ये अगर स्टेबल हो जाए तो अच्छा है। फिर हमने बोला कि नहीं, डेप्थ भी और ये बेड स्लोप और बाकी सारे पैरामीटर्स भी स्टेबल होने चाहिए, डिस्चार्ज भी सेम हो जाना चाहिए। तो इस तरीके से हमने धीरे धीरे इवॉल्व किया। बात करते हैं वापस से, टॉपिक कहाँ चल रहा था। हमारा टॉपिक चल रहा था कि कैनाल दो प्रकार की, एक Rigid बाउंड्री वाली या लाइंड कैनाल, दूसरी अनलाइंड। अनलाइंड के अंदर हमने बेसिकली ये बोला कि नेचुरल मटेरियल जो हमारा अवेलेबल है उस नेचुरल मटेरियल से उन वो बनी हुई है। अब वो नेचुरल मटेरियल पहला एलुवियल हो सकता है, सॉइल हो सकती है, ठीक है, तो उन्हें एलुवियल कैनाल बोलते हैं। These canals are constructed through the alluvial soil deposited by rivers. River से जो एलुवियल सॉइल डिपॉजिट हुई उन्हीं के बीच में ये बनी हुई कैनाल होती हैं, इनके थ्रू ये पानी जाता है। ये कैनाल्स जो होती हैं these are designed so that there is neither scouring nor silting, ना तो यहाँ आकर के पार्टिकल सेटल हों, ना यहाँ से पार्टिकल्स उठ करके जाएं। तो इस तरीके से कुछ डिजाइन किया जाता है। अब आप इस चैनल को खुद देख लीजिए, ये चैनल आपको ट्रेपेजॉइडल नहीं दिख रहा है, ये चैनल आपको ट्रेपेजॉइडल नहीं दिख रहा है। शुरू में आपने कैनाल बनाई भी होगी, एक्सकेवेट की भी होगी ट्रेपेजॉइडल शेप में, तो भी इसने कुछ ना कुछ अपने अंदर एडजस्टमेंट्स कर ही लिए हैं, जिससे कि अब ये ऐसा चैनल बन गया कि इसके अंदर ना सिल्टिंग होगी ना स्काउरिंग होगी, या फिर जितने पार्टिकल सेटल होंगे उतने यहां से उठ करके चले जाएंगे। तो ये एल्यूवियल चैनल है। दूसरे प्रकार का चैनल अगर आप देखते हैं नीचे वाला, इस चैनल के अंदर आप देखेंगे तो यहां पर इसके आसपास कुछ पार्टिकल्स ऐसे हैं जो कि मान लीजिए ग्रेवली नेचर के हैं, स्टोन्स वाले नेचर के हैं। तो ये रिलेटिवली इस अर्दन कैनाल के कंपैरिजन में ये यहां पर कम स्काउरिंग शो करेंगे, ये उसके कंपैरिजन में कम स्काउरिंग शो करेंगे। सो नॉन एल्यूवियल कैनाल्स है तो ये भी अनलाइंड। अनलाइंड क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि इनको कवरिंग नहीं प्रोवाइड की हमने, आर्टिफिशियली कोई कवरिंग नहीं प्रोवाइड की, ये नेचुरल मटेरियल से ही बनी हुई है। बस यहां पर ये मटेरियल ऐसा है कि ये इतनी जल्दी इरोजन शो नहीं कर रहा है, इसके अंदर स्टोन्स हैं या फिर रॉक्स के पार्टिकल्स हैं, या यूं कहें कि ये जो कैनाल का सरफेस है ये हार्ड प्रेजेंट है यहां पर। So these canals are constructed through hard soils or disintegrated rocks. Since the canal surface is hard, scouring normally does not occur, hence the velocity in these canal is high. In canals के अंदर वेलोसिटी रिलेटिवली एलुवियल के कंपैरिजन में ज्यादा होती है। तो ये तो बात हो गई थियोरेटिकल वाली, और थियोरेटिकल वाली भी किसके हिसाब से ये बात हुई है, डिजाइन ऑफ कैनाल के हिसाब से।
कल जब हम बात करेंगे वाटर को डाइवर्ट करने करके लाने की, रिवर से डाइवर्ट करके कैसे ला रहे हैं, तब हम बात करेंगे अलग अलग टाइप्स ऑफ कैनाल के depending upon that distribution of water. तो कल तो पानी को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, कैसे खेतों तक पानी पहुंचाना है। आज बात कर रहे हैं कि वो कैनाल को डिजाइन कैसे करना है, वो कैनाल बननी कैसे चाहिए। इसके लिए दो मुख्य टॉपिक हमें पता होने चाहिए हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला है कैनेडी, दूसरा है लेसी। तो कैनेडी जो है, इन्होंने दोआब एरिया के अंदर लगभग 22 रिवर्स को स्टडी किया, अलग अलग इन्होंने वाटर के फ्लो को स्टडी किया और उसके बाद इन्होंने हमें ये अपनी थ्योरीज प्रोवाइड की। अब एक होती है थ्योरी, एक होता है इन्वेंशन, एक डिस्कवरी होती है। डिस्कवरी मतलब आपने कुछ डिस्कवर कर लिया, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग था वो आपने डिस्कवर किया है, ठीक है। आपने जा करके सबसे पहले देखा, सबसे पहले दुनिया को बताया कि देखो देखो मैंने ये चीज़ ढूंढी है, मैंने ये चीज़ बताई है, तो वो डिस्कवरी हो गई। एक हो गया इन्वेंशन, जैसे एडिसन ने बल्ब को इन्वेंट किया, उन्होंने खुद बनाया उस चीज़ को। अब खुद बनाया या अपने असिस्टेंट से बनवाया, हम उस कंट्रोवर्सी की तरफ नहीं जाएंगे कि हाँ कैसे हुआ क्या हुआ, लेकिन एग्जाम्पल कि हाँ किसी ने कोई नई चीज़ बनाई है, वो इन्वेंशन है। फिर आती है थ्योरी। थ्योरी थ्योरी कौन दे सकता है? गांव में एक जो होती है कॉमन प्लेस होता है, एक पीपल का पेड़ होता है, उसके नीचे सब लोग बैठते हैं, बूढ़े बुजुर्ग, और वहाँ पे अपने वो भी जो छोटे मोटे गेम है, एंटरटेनमेंट चलता रहता है, और वो अपनी अपनी थ्योरीज बताते हैं कि रशिया यूक्रेन वॉर में रशिया को क्या करना चाहिए, यूक्रेन को क्या करना चाहिए, या क्या हुआ होगा, वो अपनी थ्योरीज बनाते हैं, उस चीज़ को एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, उसके सॉल्यूशन देने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें तो कैनेडी ने वाटर के फ्लोज को स्टडी किया, जो अलग अलग चैनल्स थे उनको स्टडी किया और उन सब को मिला करके अपनी थ्योरी दी कि ऐसा ऐसा हो रहा होगा या ऐसा हो रहा है। तो थ्योरीज के केस में होता क्या है, थ्योरीज के केस में एक पर्सन, देखो थ्योरी की बात कर रहे हैं तो थ्योरी के केस में क्या होता है, अगर एक साइंटिस्ट ने, एक रिसर्चर ने कोई बात बताई, उन्होंने कोई स्टडी करके उसके हिसाब से एक कंक्लूजन बना करके बताया। जैसे कोविड के केस में भी हुआ था ना कि कोरोना शुरू में आया तो लोगों ने अपनी अपनी थ्योरी दी। तो थ्योरी का मतलब ऐसे नहीं है कि उन्होंने एकदम एग्जैक्टली स्टडी कर लिया था कि ये क्यों हो रहा है, लेकिन एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि कोरोना क्यों आया होगा, फिर उसके बाद वो कैसे आगे बढ़ा, फिर आगे फैल कैसे रहा है, तो सब चीज़ों से रिलेटेड थ्योरीज आती हैं। फिर उसके बाद उनकी और रिसर्च होती है, फिर वो थ्योरीज वैलिडेट होती रहती हैं कि अगर वो सही साबित हो गई, उसका कोई प्रूफ मिल गया तो वो वैलिडेट हो गई, नहीं हुई तो फिर उसको रिजेक्ट कर देते हैं। सिमिलरली कैनेडी ने शुरुआत में अपनी कुछ थ्योरी देने की कोशिश की, ये जो कैनाल के डिज़ाइन थे उन्हीं से रिलेटेड कि हम कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं। तो थ्योरी जो है एक तरीके से पढ़े लिखे लोगों का जुगाड़ है, उन्होंने जुगाड़ करके बता दिया कि हाँ जी ऐसे ऐसे इस रीजन से ऐसा हो रहा है। फिर उसके बाद वैलिडेट कर देते हैं उसको, अगर वो साइंटिफिक प्रूफ हम हमें उसका मिल जाता है देन दैट इज करेक्ट, अगर नहीं मिलता है तो वो थ्योरी ही रह जाती है। कैनाल थी आपके पास, इस कैनाल के अंदर वाटर फ्लो कर रहा है। इस कैनाल के अंदर जब वाटर फ्लो करता है तो कैनाल के अंदर बनती हैं एडीज। ऐसा तो है नहीं कि एकदम लेमिनार फ्लो हो, layer by layer fluid flow कर रहा है, पॉसिबल नहीं है। वाटर इंटरमिक्स होगा, यहाँ पर एडीज फॉर्म होंगी, भंवर फॉर्म होंगे, कुछ इस प्रकार से आपको ये देखने को मिलेंगे। अब कैनेडी जी ने क्या बोला कि ये जो एडीज फॉर्म हो रही है ये फॉर्म किस कारण से हो रही है कि ये जो कैनाल का मटेरियल है और जो पानी है इनके बीच में ये जो फ्रिक्शन है, इस फ्रिक्शन के कारण एडीज फॉर्म होती हैं। अब ये जो एडीज फॉर्म हो रही है ये बेड पे भी हो रही है और ये साइड्स पे भी फॉर्म हो रही है। तो कैनेडी ने कहा कि ये बेड वाली एडीज जो है इन, इनका ज्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन है, साइड वाली जो एडीज हैं कैनाल के साइड्स में जो एडीज बन रही हैं उनका इतना कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं है, मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन किसका है, बेड का ही है। ऐसा किसने बोला, कैनेडी जी ने बोला। तो कैनेडी ने क्या कहा, एडीज फॉर्म हो रही हैं। अब इन एडीज के कारण क्या हो रहा है, ये जो एडीज फॉर्म हुए, एक तो बेड पे फॉर्म हुए, एक साइड्स पे फॉर्म हुए, साइड वालों को नेग्लेक्ट कर दो, बेड वालों को कंसीडर कर लो। और उस एडी के कारण होगा क्या, जो सिल्ट का पार्टिकल अपने वेट के कारण, कोई एक सिल्ट का पार्टिकल अपने वेट के कारण नीचे सेटल होना चाह रहा था, अब ये एडी इसको क्या कर रही है, ये एडी इसको ऊपर की डायरेक्शन में इसके ऊपर फोर्स लगा रही है, जिसके कारण इस वेट को इस एडी फोर्स ने बैलेंस कर दिया, जिससे कि अब वो पार्टिकल सेटल नहीं हो रहा, वो सस्पेंशन में बने हुए है, वो पानी के साथ बने हुए है, पानी के अंदर ही बने हुए हैं। तो कैनेडी ने इन एडीज के बारे में बताया और फिर बताया कि एडीज जो हैं वो इसको सेटल नहीं होने दे रही, इसका वेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा था, एडी फोर्स अपवर्ड डायरेक्शन में लग रही है। So eddies are generated due to friction between water and the channel surface, जिसमें उन्होंने ये बोला कि हम बेड वाली एडीज ही कंसीडर करेंगे, साइड्स वाली को नेग्लेक्ट कर देंगे। Silt supporting power of a channel depends upon the eddies generated from the bed of the channel. The vertical component of these eddies tries to, uh, tries to move the sediments upwards while weight of the sediment tries to bring it down, hence sediments remains in suspension. ये नीचे ले जाना चाह रहा था, ये ऊपर ले जा रहा है, तो सस्पेंशन में इस तरीके से ये यहीं पर बना हुआ है, सेटल नहीं हो रहा है। Eddies generated from the sides were neglected because they are horizontal for the greater part and hence they have very little silt supporting power. Ed Kennedy ने क्या बोला कि ये वाली तो क्या कर रही थी, ये वाली एडीज जो जनरेट हो रही थी ना, ये एडीज तो फिर भी सिल्ट को ऊपर की डायरेक्शन में ले जा रही थी, मदद कर रही थी कि ये ऊपर ही रहे, नीचे सेटल ना हो। लेकिन अगर इनकी बात करें तो ये तो लगभग हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के अंदर है नहीं, कुछ एंगल पे है, लेकिन फिर भी रिलेटिवली हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के अंदर ही सपोर्ट कर रही हैं। हमें क्या चाहिए कि पार्टिकल को सस्पेंशन में कौन बनाएगा, वर्टिकल कंपोनेंट, इसलिए कैनेडी ने ये वाला नेग्लेक्ट कर दिया। तो उन्होंने कहा कि मोस्टली साइड्स पे जो भी एडीज बन रही हैं वो तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ही सपोर्ट कर रही हैं, वर्टिकल डायरेक्शन में इतना सपोर्ट नहीं है उनका, इसलिए उन्होंने उनको नेग्लेक्ट कर दिया। Kennedy introduce the term critical velocity which will keep the channel free from silting and scouring. Kennedy ने बोला हमें कि एक ऐसी वेलोसिटी आ जाएगी चैनल के अंदर जब उसके अंदर पानी फ्लो होगा तो ना तो सिल्टिंग होगी उस वक्त और ना ही स्काउरिंग होगी। एक ऐसी वेलोसिटी आ जाएगी जिसके ऊपर ना सिल्टिंग होगी ना स्काउरिंग होगी। उस वेलोसिटी को कैनेडी ने बोला कि वो वाली क्रिटिकल वेलोसिटी है। अब ये पॉइंट फाइव फाइव कहाँ से आया, M Y raise to the power point six four ये कहाँ से आया? तो ये सब कैनेडी ने थ्योरी दिया। कैनेडी ने अपनी कैलकुलेशंस करके, अपनी रिसर्च करके, अपनी स्टडीज करके हमें ये बताया कि जी इतने के बराबर एक वेलोसिटी आती है, अगर इस वेलोसिटी से पानी फ्लो करेगा आपके कैनाल के अंदर तो वो सिल्टिंग और स्काउरिंग शो नहीं करेगा, ना तो पार्टिकल्स आकर के सेटल होंगे ना पार्टिकल वहां से इरोड होंगे, तो सिल्टिंग एंड स्काउरिंग उस पर नहीं होगी। ये क्रिटिकल वेलोसिटी कैनेडी ने बोली। एम जो है वो सिल्ट फैक्टर उन्होंने क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो बताया। एम उन्होंने क्या बताया, क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो बताया, जिसकी वैल्यू जैसी सॉइल होगी उस पर डिपेंड करेगा। कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए ग्रेटर देन वन होती है, वन से वन पॉइंट टू के बीच में लगभग। फाइन ग्रेन सॉइल अगर आपके पास है तो पॉइंट सेवन से वन के बीच में होती है। हालांकि सवाल में ये वैल्यू भी आपको दी रहेगी। अब क्वेश्चन आपसे एक आ जाता है कि ये याद रखना है क्या, तो ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से रखना है। हो सकता है क्वेश्चन ऐसा आ जाए जिसमें फॉर्मूला ही पूछ ले, point five five M Y raise to the power point six four as it is formula ही पूछ ले। क्या ऑब्जेक्टिव में ऐसा क्वेश्चन पूछ लेगा जिसके अंदर आपको वाई की वैल्यू कुछ पुट कर देने के बाद ये सॉल्व कर पाएंगे आप? नहीं कर पाएंगे, बिना कैलकुलेटर पॉसिबल नहीं है y raise to the power point six four calculate करना, तो आप नहीं कर पाएंगे। तो उस केस में या तो आपको वैल्यू दे रखी हो उसकी या जेनरिक सा ही आंसर दे रखा हो इसी फॉर्म के अंदर, तो हम इसे कर पाएंगे। क्या मेंस में आ सकता है? मेंस में बिल्कुल आ सकता है। तो फिर क्या इस टॉपिक को सिर्फ मेंस में ही पढ़ेंगे जब मेंस आ जाएगा? तो ऐसा हम नहीं करेंगे, ठीक है। दूसरों की गलतियों से भी हमें सीखना है, खुद की गलतियों से तो सीखना ही है, आपके दोस्तों की गलतियों से भी हमें सीखना है। तो इस बार हुआ क्या था, इस बार यही हुआ था कि PAPER वन जो हमारा था, PAPER वन जो हमारा था, PAPER वन के अंदर वन वन ज़ीरो गई थी अनरिजर्व्ड की कट ऑफ। वन वन ज़ीरो अगर है, इसका मतलब टेक्निकल में अगर सत्तर नंबर भी ले आए, बाकी अगर रीजनिंग में ले आए, या टेक्निकल में सेवेंटी फाइव भी ले आए, बाकी रीजनिंग में ले आए, तो बात बन जाएगी। जीके जीएस ना ना करते हुए दस नंबर का तो इजीली कर लेंगे, क्योंकि उसके अंदर आप साइंस से रिलेटेड, कंप्यूटर से रिलेटेड, थोड़े बहुत करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चंस कर ही लेते हैं। तो कहीं ना कहीं पेपर जो अभी रिसेंट ईयर्स में देखने को मिल रहा है वो टेक्निकल पे ज़्यादा फोकस देखने को मिल रहा है हमें। भले ही PAPER वन के अंदर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आए, पर PAPER टू में आएगा। PAPER टू ही मेजर डिफरेंस क्रिएट करता है। फाइनल जो आपकी मेरिट बनेगी उसके अंदर PAPER टू का ही मेजर कंट्रीब्यूशन है। PAPER वन हो जाने के बाद इतना टाइम बिल्कुल नहीं मिलेगा कि PAPER टू की तैयारी फिर से स्क्रैच से कर पाएँ आप। तो जो आप अभी पढ़ रहे हैं इसी को आगे जाकर रिवाइज करके और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस और ज़्यादा करनी है PAPER टू के लिए। तो, तो PAPER वन से PAPER टू के बीच का जो टाइम होगा वो तो सिर्फ और सिर्फ है रिवीजन का और सिर्फ और सिर्फ मेंस के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने का, that is it.
तो उसको उस टाइम के लिए मत छोड़ें कि तब मैं दोबारा से पढ़ लूँगा, ये वाले टॉपिक्स छोड़ देता हूँ, ये तो मेंस में ज़्यादातर पूछे जाते हैं, प्री में नहीं पूछे जाते। प्री में भी इनके कुछ पोर्शंस पूछते ही हैं ऑब्वियसली, प्री में भी इनके स्टेप्स जो हैं उनमें से कोई एक स्टेप से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाएगा तो पूछ ही लेते हैं। तो इसीलिए इस नज़र से इसको देखते चलिएगा कि हाँ मेंस में क्या पूछता है। हाँ प्रैक्टिस अभी के लिए आप ऑब्जेक्टिव कर सकते हैं, लेकिन क्लासेस के अंदर तो ये मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें बताई जा रही हैं वो भी सीखनी है हमें। Point five five M Y raise to the power point six four, M क्या था ये डिस्कस कर रहे थे। एम था हमारे पास क्रिटिकल वेलोसिटी रेशियो, जिसकी वैल्यू लेस देन वन होती है फाइन ग्रेन सॉइल के लिए, ग्रेटर देन वन होती है कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए। वाई है डेप्थ ऑफ फ्लो। अब क्योंकि ये कैनेडी की थ्योरी है तो कैनेडी के लॉजिक्स चलेंगे यहाँ पर। कैनेडी ने जो स्टेप्स लिए, उन्होंने जो कनेक्ट करने की कोशिश की चीज़ें कि कैसे वो वेलोसिटी आई, तो कैनेडी के अकॉर्डिंग यहाँ पे अगर हम बात करें तो डिजाइन स्टेप्स क्या थे। सबसे पहले हमें डेप्थ ऑफ फ्लो माननी पड़ेगी। कैनेडी ने कहा कि मैं आपको एक टेबल प्रोवाइड कर रहा हूं, उसके अकॉर्डिंग आप डेप्थ मानना। कि क्वेश्चन अगर ये आता है, जैसे हमें पता है कि हमारी कैनाल के अंदर हमें डिस्चार्ज चाहिए होगा, लेट से 45 मीटर क्यूब पर सेकंड की रेट से डिस्चार्ज चाहिए होगा, तो कैनेडी ने कहा कि आपको 45 मीटर क्यूब पर सेकंड का डिस्चार्ज चाहिए, तो ये टेबल देखो। तो टेबल देखी हमने, हमने कहा कि हमें चाहिए था 45 मीटर क्यूब पर सेकंड की रेट से डिस्चार्ज। तो कैनेडी ने कहा कि आप ट्रायल डेप्थ, सबसे पहले आप ये मान लेना कि आप जो चैनल अज्यूम करने जा रहे हो उसकी डेप्थ कितनी मानना, 2.5 मीटर मानना। इसकी डेप्थ 2.5 मीटर मान करके क्रिटिकल वेलोसिटी कैलकुलेट कर लेना। क्रिटिकल वेलोसिटी आप कैलकुलेट करेंगे तो 0.55 M Y raise to the power point six four। Y की वैल्यू आपने अज्यूम कर ली, वाई की वैल्यू डिस्चार्ज के अकॉर्डिंग अज्यूम करनी है। जितना क्वेश्चन के अंदर डिस्चार्ज दे रखा होगा कि एक कैनाल को सो एंड सो डिस्चार्ज के लिए बनाना है, तो उस डिस्चार्ज के अकॉर्डिंग वाई की वैल्यू अज्यूम करनी है। फिर वाई की वैल्यू इसमें पुट करेंगे, एम की वैल्यू आपको सिल्ट जो आ रही है वो दे रखी होगी या सेडिमेंट्स दे रखे होंगे, उनके एम की वैल्यू दे रखी होगी, वो एम की वैल्यू पुट करके we not calculate कर लेना है। अब जब इस वेलोसिटी से पानी को फ्लो करवाना है कैनाल के अंदर, जब हमें ये पता है कि ये हमारा चैनल, इस चैनल के अंदर क्यू डिस्चार्ज आना है, किस वेलोसिटी से आना है, वी नॉट वेलोसिटी से आना है। हमें पता है कि Q is equal to velocity into area, तो इस चैनल का एरिया कितना होना चाहिए जिसमें कि Q discharge आ जाए और V not velocity से आ जाए। तो एरिया रिक्वायर्ड पता कर सकते हैं ना कि कितना एरिया चाहिए होगा, ये पता कर सकते हैं। तो थर्ड स्टेप हमारा यही है। तो हम एरिया कैलकुलेट कर लेंगे कि इतने डिस्चार्ज और इस वेलोसिटी से अगर वाटर फ्लो करेगा तो कितना एरिया ऑफ फ्लो हमें चाहिए होगा, कैनाल के क्रॉस सेक्शन के अंदर कितना एरिया चाहिए होगा। फिर हम ये मानेंगे बी था चैनल की विड्थ, वाई थी डेप्थ ऑफ वाटर, कैनाल की डेप्थ नहीं है, depth of water, depth of flow. Depth of flow का मतलब पानी के फ्लो की डेप्थ की बात कर रहे हैं यहाँ पे हम, वो हमने कंसीडर किया। फिर हम कंसीडर करते हैं कि ये हॉरिजॉन्टल टू वर्टिकल का रेशियो क्या है, हॉरिजॉन्टल टू वर्टिकल का रेशियो क्या है। तो जनरली ये अडॉप्ट किया जाता है half horizontal to one vertical. जितना हॉरिजॉन्टल चलेंगे उसका डबल वर्टिकल चलेंगे, या यूं कह लीजिए जितना वर्टिकल चलेंगे उसका हाफ हॉरिजॉन्टल चलेंगे। तो ये साइड स्लोप ऐसे प्रोवाइड किया हमने। दो प्रकार के स्लोप कैनाल के अंदर होते हैं, दो प्रकार के स्लोप होते हैं, two types of slope are there for a canal. कौन कौन से होते हैं? पहला होता है, ये देख लीजिए, एक ऐसे कैनाल मान लीजिए, इस कैनाल की ये साइड्स हैं। तो एक तो होता है ये साइड का स्लोप, जिसमें हमने बोला कि अगर आप वन यूनिट वर्टिकल आएंगे तो हाफ यूनिट हॉरिजॉन्टल चलेंगे। फिर एक होता है बेड स्लोप। तो बेड स्लोप का मतलब ये वाला स्लोप कि जैसे जैसे आप अपस्ट्रीम जाएंगे या फिर जैसे जैसे आप स्ट्रीम से डाउन स्ट्रीम आएंगे तो ऐसे स्लोप करता हुआ आएगा, बेड जो आपका है वो स्लोप करता हुआ आएगा। तो ये जो कैनाल का बेड था इसका स्लोप क्या है? तो अगर हम ये देखते हैं कि ये एक यूनिट आया एस हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस चलने पर, तो one is to S form में, या एस की वैल्यू लिख देते हैं वन बाई एन फॉर्म के अंदर। तो इस तरीके से हम लिखते हैं कि वन यूनिट वर्टिकल तो एन हॉरिजॉन्टल और सो ऑन। तो इस तरीके से इस स्लोप को एक्सप्रेस करते हैं कि जो बेड का स्लोप है। तो ये तो साइड स्लोप जब भी मैं बोलूंगा, जब भी हम वर्ड यूज करेंगे कैनाल का साइड स्लोप, तो साइड स्लोप का मतलब ये जो साइड्स हैं इनका स्लोप क्या है। अगर हम बात करेंगे बेड स्लोप की, तो बेड स्लोप का मतलब ये जो बेड है इस कैनाल का, इसके स्लोप की बात हो रही है। वापस चलेंगे टॉपिक पे। So assuming channel to be trapezoidal channel and side slopes of it as half horizontal is to one vertical, तो हम ये मान लेंगे। अब आप ये बताएं एरिया कितना होगा? एरिया होगा b इंटू वाई, ये वाला एरिया कितना आ गया, b इंटू वाई आ गया, एक रेक्टेंगल का एरिया। फिर दो ट्रायंगल है हमारे पास, दो ट्रायंगल, इस ट्रायंगल का एरिया कितना होगा? इस ट्रायंगल का एरिया होगा हाफ इंटू वाई, ये वाली साइड कितनी है, वाई है, half into y into y by two, so half into y into y by two एक ट्रायंगल का एरिया, और ऐसे दो ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल ये, दूसरा ट्रायंगल ये, तो इन दोनों ट्रायंगल का एरिया प्लस ये बीच वाले रेक्टेंगल का एरिया, ये लिख दिया B Y plus twice of triangle का एरिया जो हमारे पास है, तो ये B Y plus Y square by two बन जाता है। इन दोनों को यूज करके पहला एरिया हमारा यहां से आ गया था कि इतना एरिया चाहिए, दूसरा हमने ये कैलकुलेशन लिख ली थी, इन दोनों को यूज करके हमें बी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है।
फिर वेटेड पेरीमीटर क्या होता है? वेटेड पेरीमीटर अगर कैनाल के अंदर जब पानी फ्लो कर रहा था तो उसके क्रॉस सेक्शन को कट करो, क्रॉस सेक्शन दिख गया। अब कैनाल का वो लाइन लेंथ कौन सी है, वो पेरीमीटर कौन सा है जो पानी से भीगा हुआ है, वो वेटेड पेरीमीटर है। तो ये वाला, ये वाला और ये वाला। दोबारा सुन लीजिए कि अगर कोई कैनाल थी हमारे पास, अब इस कैनाल के अंदर अगर पानी फ्लो कर रहा है, अगर इस कैनाल में वाटर फ्लो करेगा तो इसके क्रॉस सेक्शन को देखो। क्रॉस सेक्शन का मतलब इस सेक्शन को देखो, इस सेक्शन में वो विड्थ कौन सी है जो पानी से भीगी हुई होगी, वो पेरीमीटर कौन सा है जो पानी से वेट होगा। तो ये वाली लेंथ, ये वाली लेंथ और ये लेंथ इतना ही तो होगा। अगर ये पानी से भरा हुआ होगा तो इतना ही तो होगा वेटेड पेरीमीटर। तो ये बी प्लस ये वाली इंक्लाइंड साइड, ये वाली इंक्लाइंड साइड, तो ये वेटेड पेरीमीटर होगा। इनकी बात करें तो आप देखिए इसमें अगर हमारे पास ये वाली साइड y है, ये y by two है, तो ये क्या हो जाएगा, ये वाली साइड हो जाएगी y square plus y square by four, y square plus y square by four और इसका रूट। सिमिलरली यहां पे भी अगर हम बात करेंगे तो y square plus y square by four हो जाएगा इसका रूट। तो वेटेड पेरीमीटर होगा b plus twice of y square plus y square by four, और यहां से आप बाय फोर कॉमन लेकर के रूट से बाहर ले आए तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी b plus twice of root y square. ये ट्वाइस हट जाएगा, मतलब अगर फोर इधर आ जाएगा तो, या इसी फॉर्म में इसे लिख सकते हैं, b plus y root five आ जाएगा। यहां से हमारे पास वेटेड पेरीमीटर आ जाएगा। जब वेटेड पेरीमीटर आ जाएगा तो हाइड्रोलिक रेडियस कैलकुलेट करेंगे। हाइड्रोलिक रेडियस होता है area of flow upon wetted perimeter. Area of flow upon wetted perimeter का मतलब एरिया ऑफ फ्लो तो ये हो जाएगा कि जब पानी कैनाल में फ्लो हो रहा है तो उसके क्रॉस सेक्शन के अंदर कितना एरिया दिख रहा है। फिर वेटेड पेरीमीटर, वेटेड पेरीमीटर हो जाएगी ये। So area of flow upon wetted perimeter, कितना एरिया ऑफ फ्लो दिख रहा है क्रॉस सेक्शन में और वो कैनाल की कौन सी लेंथ है क्रॉस सेक्शन के अंदर जो पानी से भीगी हुई है। तो ये प्लस ये प्लस ये, ऊपर वाली टॉप विड्थ नहीं कंसीडर की जाएगी वेटेड पेरीमीटर में। कैनाल का वेट वाला पेरीमीटर, तो कैनाल का वेट वाला पेरीमीटर सिर्फ इतना है जो यहाँ पर हाईलाइट कर रखा है। हाइड्रोलिक रेडियस आ जाएगी। हाइड्रोलिक रेडियस फिर उसके बाद मैनिंग्स इक्वेशन या चेजीज इक्वेशन, इनका यूज करके हम यहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे कि वेलोसिटी कितनी बने। अब ये जो वेलोसिटी कैलकुलेट की और जो हमने शुरू में वेलोसिटी कैलकुलेट की थी क्रिटिकल वाली, ये एक दूसरे के अगर बराबर आ रही है या लगभग क्लोज आ रही है तो हमारा डिज़ाइन ठीक है, अगर नहीं आ रही तो फिर से नई ट्रायल डेप्थ अज्यूम करनी है।
अगर हम यूज करेंगे चेजीज फार्मूला कटर की इक्वेशन यूज करके, कैनेडी ने कहा कि चेजी का फार्मूला यूज करो और इसके अंदर कांस्टेंट जो आपका है वो सी कटर की इक्वेशन से यूज करो। तो कटर की इक्वेशन बहुत ही छोटी सी और प्यारी सी इक्वेशन है, 23 plus point zero zero one double five divided by S plus one by N divided by one plus 23 plus zero point zero zero one double five by S into N by root R. तो ये कटर्स की इक्वेशन को यूज करके, कटर की कोफिशिएंट को यूज करके चेजी फॉर्मूले में पुट करना, फिर वहां से वेलोसिटी कैलकुलेट करना, वहां से जो वेलोसिटी आई वो शुरू वाली वेलोसिटी से कंपेयर कर लेना। तो अगर ऐसा हो जाए कि वो दोनों बराबर आ रही हैं तो हमारा डिज़ाइन ठीक है, फिर वो डायमेंशन, वो बेड विड्थ और वो डेप्थ ऑफ फ्लो यूज़ कर लेंगे हम, साइड स्लोप वही यूज़ कर लेंगे। अगर ऐसा नहीं आता है तो फिर से नई डेप्थ अज्यूम करेंगे। तो अब अगर हमारी वेलोसिटी जो हमने मैनिंग या चेजेस कोफिशिएंट से यूज़ की थी अगर वो ज़्यादा आ जाती है प्रीवियस वाली से, तो अब जो नई एज्यूम करेंगे हम वो ज़्यादा एज्यूम करेंगे ओल्ड के कंपैरिजन में। Assume bed slope in the range of one by thirty five hundred to one by five thousand, वैसे क्वेश्चन में ये दिया रहेगा। मैनिंग्स कोफिशिएंट अगर नहीं दे रखा हो तो इन चैनल्स के लिए यूज कर सकते हैं, लेकिन आज तक इनकी ज़रूरत नहीं पड़ी है। क्वेश्चंस में हमेशा ये वैल्यूज दी हुई रहती हैं। एक क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से इसे देखें, इसे सॉल्व करेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, Calculate the bed width for an irrigation channel to carry a discharge of 5 cumec. Bed width calculate करने के लिए बोला, मतलब B की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। For an irrigation channel to carry a discharge of 5 cumec, 5 metre cube per second की रेट से डिस्चार्ज चल रहा है उसमें। कायदे से तो हमें अगर हम प्रॉपर इक्वेशन यूज करेंगे, अगर हम प्रॉपर इक्वेशन यूज करेंगे तो, तो जो कैनेडी ने ये टेबल बताई थी कि जितना डिस्चार्ज होगा, अब हमारा डिस्चार्ज की वैल्यू कितनी दे रखी है, 5 मीटर क्यूब पर सेकंड दे रखी है, तो हमें ये याद करना था कि 0 से 20 के बीच में डिस्चार्ज की वैल्यू है, तो 1 मीटर ट्रायल डेप्थ आप अज्यूम करेंगे, वाई की वैल्यू 1 मीटर आप अज्यूम करेंगे। Side slopes of the channel are half horizontal to 1 vertical. Side slopes की बात करें तो साइड स्लोप क्वेश्चन में दे दिया गया कि half horizontal is to 1 vertical लेना। Assume critical velocity ratio as 0.8, तो m की वैल्यू 0.8 दे दी गई हमें। Take first trial depth of flow as 1 metre, तो Q के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन में खुद ही बता दिया उन्होंने कि फर्स्ट ट्रायल डेप्थ आप मान लीजिएगा कि वो 1 मीटर है। अब बताएं, इतने अच्छे examiner.
The channel has a bed slope of 0.2 metre per kilometre, यानी कि बेड स्लोप की बात करें तो आपका चैनल ये बेड स्लोप दिया हुआ है। कैसे दिया हुआ है कि ये बेड 0.2 मीटर चेंज हो रहा है इस पॉइंट के बीच में और इस पॉइंट के बीच में 0.2 मीटर हाइट का डिफरेंस है। अगर इन दोनों के बीच में हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जो है वो 1 किलोमीटर है, 1000 मीटर है, यानी कि हम ये बोल सकते हैं कि 0.2 मीटर पर 1000 मीटर ऐसा लिख सकते हैं इसे हम, या फिर इसे आप लिख सकते हैं कि ये हो जाएगा 1 upon five thousand, one upon five thousand, one by five thousand slope आ गया। स्टार्ट करें क्वेश्चन को। The value of C for the given condition is computed as 30। जो छोटा सा प्यारा सा फार्मूला था उसके अंदर वैल्यू आपको सी की वैल्यू बता दी कि 30 यूज कर लेना आप। फिर आपको ये बोला v is the mean velocity of flow in metre per second, r is the hydraulic mean radius in metre. Formula भी बोल दिया, कटर की इक्वेशन यूज कर लेना, फॉर्मूला भी दे दिया आपको कि कटर की ये इक्वेशन यूज करनी है। बस आपसे एक छोटी सी चीज ये पूछ ली कि जो c की वैल्यू है ना वो किस किस फैक्टर पे डिपेंड कर रही है। C की वैल्यू जो है वो किस फैक्टर पे डिपेंड कर रही है, अर्थात वो आपसे जानना चाह रहा है कि C का वो छोटा सा प्यारा सा फॉर्मूला क्या है। मेंस में क्वेश्चन आया था इंजीनियरिंग सर्विसेज में, वो चाह ये रहा है कि आप वो फॉर्मूला लिख करके बताएं कि क्या था, कैलकुलेशन नहीं करवा रहा, वो तो उसने खुद करके दे दी कि 30 है, बस वो आपसे फॉर्मूला जानना चाह रहे हैं। क्या ये क्वेश्चन प्री में आएगा? प्री में आ सकता है, प्री में क्वेश्चन ऐसा आ जाएगा, ये फॉर्मूला जो है आपको ऐसा दे देगा और इसके अंदर यहाँ पे बोल देगा कुछ ऐसा करके, कुछ एक्स करके लिख देगा और पूछेगा कि बताएं एक्स की जगह पे क्या होगा, वो बताएं। या फिर आपको ये पूरी टर्म गायब कर देगा, ये पूरी टर्म गायब करके बताएगा, यहाँ एक्स लिख देगा तो, और पूछेगा आपसे कि ये एक्स की जगह पर क्या है वो बताएं। तो इस तरीके के क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में भी पूछ सकते हैं। तो आपको लास्ट जो पार्ट है उसमें तो ये फॉर्मूला लिखना है, 23 plus point zero zero one double five by S plus one by N divided by one plus twenty three plus zero point zero zero one double five by S N by root R. ये आपको यहाँ पर पुट करना है। क्वेश्चन शुरू करते हैं हम। क्वेश्चन के अंदर जो गिवन डेटा है इसके हिसाब से चलते हैं। सबसे पहला step, step one, step one, calculate, calculate critical velocity. V naught की वैल्यू कैलकुलेट करनी है आपको। We not की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो 0.55 m y raise to the power 0.64, 0.55 m की वैल्यू 0.8 दे रखी है, into first trial depth 1 raise to the power 0.64। और ऊपर मेंशन कर लेते हैं कि ये हमारा कौन सा ट्रायल है, ये फर्स्ट ट्रायल है, ये हमारा फर्स्ट ट्रायल है। बताएँ वैल्यू कितनी आई है। हाँ, इस क्लास की PDF मिल जाएगी दोस्त, PDF प्रेमी। पॉइंट फोर फोर आ गया, 0.44, 0.44 मीटर पर सेकेंड। उसके बाद ये वेलोसिटी आ गई। Step 2, calculate area of flow, flow, calculate area of flow required. आपको पता है कि since Q is equal to velocity into area, तो area required will be V naught by Q. V naught की बात करें तो वो कितना दिया हुआ है आपको, कैलकुलेट किया आपने अभी अभी 0.44 डिवाइडेड बाय Q। Q की वैल्यू थी 5 metre cube per second divided by V naught.
एक मीटर पर सेकेंड, एक मीटर पर सेकेंड कैंसिल हो जाएगा, बच जाएगा मीटर स्क्वायर में answer five by zero point four four, eleven point three six आया है। एरिया कितना आया आपका? 11.36। एरिया आ गया 11.36 मीटर स्क्वायर। जब एरिया 11.36 मीटर स्क्वायर आ गया, अब क्या पुट कर सकते हैं हम स्टेप थ्री के अंदर? स्टेप थ्री, स्टेप थ्री में हम बोलेंगे कि area is equal to taking side slope, taking side slopes as half horizontal is to one vertical. ये साइड स्लोप्स हो गई, ये b की वैल्यू, अगर ये वैल्यू y है तो ये वैल्यू y by two, यहाँ से यहाँ b है ही ये, और ये वाली वैल्यू फिर से y by two. Area की बात की थी हमने, एरिया b इंटू वाई बीच वाला रेक्टेंगल, दो ट्रायंगल है जिसमें एक का एरिया है half into base into height, ऐसे लिख देंगे। तो आपका फॉर्मूला बना था बी वाई प्लस, ये टू से two cancel, y square by two. Area की value 11.36, b into y plus y square by two. यहाँ से बेड विड्थ कितनी आई, यहाँ से बेड विड्थ कितनी आ रही है? अज्यूम बार बार फेल होगा तब क्या करेंगे, फिर अच्छे से अज्यूम करेंगे। यही तो Kennedy का ड्रॉबैक है कि ट्रायल मेथड है, ट्राई करते रहो करते रहो जब तक सही नहीं आ जाता। ये वैल्यू कितनी आएगी? 10.86 आएगी, 10.86 मीटर। क्वेश्चन में हमसे बी की वैल्यू पूछी थी, बता दी, लेकिन क्या यहाँ सवाल खत्म हो गया? नहीं हुआ, अभी चेक करेंगे ना, बी की वैल्यू आई है, अभी वेटेड पेरीमीटर कैलकुलेट करना है, सब कैलकुलेट करना है। तो वेटेड पेरीमीटर कैलकुलेट करते हैं। वेटेड पेरीमीटर वेटेड पेरीमीटर किसके बराबर है? P is equal to, एक तो आपने देखनी है ये B की वैल्यू, एक ये वाली साइड जो कि हो जाएगी y square plus y by two का स्क्वायर मतलब y square by four, और इस तरफ सिमिलरली ये तो b plus twice of root of y square plus y square by four, या जिसे लिखा जा सकता है b plus twice of root of five y square by four. ये फोर बाहर आकर के टू हो जाएगा और वाई स्क्वायर बाहर आकर के वाई हो जाएगा, तो b plus y root five आ जाता है वेटेड पेरीमीटर, जिसकी वैल्यू पुट करें अगर हम, b की वैल्यू 10.86 पुट की, y की वैल्यू 1 और ये रूट फाइव, तो वेटेड पेरीमीटर कितना आया ये भी बताएं। वेटेड पेरीमीटर की वैल्यू क्या आ रही है? 13.09, 13.09। जब वेटेड पेरीमीटर 13.09 आ गया तो हम अब लिख सकते हैं hydraulic radius. Next step, step number 4, step 4, hydraulic radius, area of flow upon wetted perimeter, area of flow 11.36, wetted perimeter 13.09, 0.867 आप बता रहे हैं, वेरी गुड, 0.867। सी की वैल्यू क्वेश्चन में 30, 0.867 इंटू स्लोप 1 बाय 5000। इसे सॉल्व करेंगे तो 0.867 मल्टीप्लाइड बाय 1 बाय 5000, इसका रूट ले लेंगे, मल्टीप्लाइड बाय 13, तो ये आई है 0.395, 0.395 मीटर पर सेकेंड। अब आप देखेंगे इसमें आपने देखा कि सिंस v की वैल्यू जो कि कितनी थी 0.395 मीटर पर सेकेंड छोटी रह गई जितना v not था। V not कितना था 0.44 metre per second. Therefore assume a new trial depth y and repeat the steps till v is equal to v naught. जब तक v की वैल्यू v naught ना आ जाए। हमारे केस में वेलोसिटी कम आई है ना, हमने बोला था अगर v की वैल्यू v naught से ज़्यादा है तो y को बढ़ाना। अब v की वैल्यू v naught से कम आई है, आप लिख लीजिए since v is less than v naught, assume, assume y new less than y old. Y new जो अज्यूम करें वो कम करना। अब आपके ऊपर है कितनी। अब अगर मास्टर की बात मानोगे आप तो ट्रायल 2 में क्या करना है, ट्रायल टू, ट्रायल 2 में क्या कहेंगे, ट्रायल 2 में ये तो हमें पता ही है कि Q की वैल्यू 5 मीटर क्यूब पर सेकंड है। Step 1, assume depth of flow Depth of flow y equals to 0.65 meter. Therefore critical velocity V naught 0.55 my raised to the power 0.64, 0.55 into 0.8 into 0.65 raised to the power 0.64। यहाँ से V naught की वैल्यू बताएं। इस क्वेश्चन में दिया था ना 0.2 मीटर पर थाउजेंड, तो 0.2 अपॉन थाउजेंड था ना एस। 0.33339, 0.3339, ये we not की वैल्यू आ गई। पहले V equals to C root R S में इसको अज्यूम करके आर कैलकुलेट करके <laughs> P कैलकुलेट कर सकते हैं ना। नहीं दोस्त, पूरा प्रोसेस क्या था? प्रोसेस ये था कि कैनेडी ने ये बोला, कैनेडी ने ये कहा कि ये वाला वो फॉर्मूला है जो क्रिटिकल वेलोसिटी देता है, इसके ऊपर सिल्टिंग स्काउरिंग नहीं होगी। तो हमने कहा कि ठीक है, हमारे सवाल के अकॉर्डिंग, अभी प्रीवियस जो हमारा फर्स्ट ट्रायल था उसके अकॉर्डिंग हमने कहा कि जी कैनेडी तो ये कह रहे हैं कि 0.44 मीटर पर सेकंड पे सिल्टिंग स्काउरिंग नहीं होगी। फिर हमने कहा इसके हिसाब से और डिस्चार्ज के हिसाब से एरिया कितना चाहिए होगा, इतना चाहिए होगा। फिर उस एरिया के हिसाब से आपका पेरीमीटर कितना आना चाहिए या बेड विड्थ कितनी आनी चाहिए वो कैलकुलेट किए। फिर हमने कहा उसके हिसाब से आपका हाइड्रोलिक रेडियस कितना आना चाहिए वो कैलकुलेट किया। फिर हाइड्रोलिक रेडियस अगर हमारे पास आ गया तो कटर इक्वेशन यूज़ करके हमने चेक किया कि वेलोसिटी कितना आना चाहिए, तो वेलोसिटी इतना आ गया। अब ये जो वेलोसिटी, जो प्रैक्टिकल हमारा एक्चुअल फॉर्मूले हैं वेलोसिटी कैलकुलेट करने के लिए, ये और जो कैनेडी वाला था ये कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, एक जैसी वैल्यू नहीं दे रहे। तो फिर कैनेडी कह रहे हैं आपने डेप्थ गलत अज्यूम किया, आप फिर से एक और ट्रायल लो और डेप्थ कुछ और अज्यूम करो और तब तक करते रहो जब तक इस फॉर्मूले के बराबर मेरी वेलोसिटी ना जाए, तो ऐसे अज्यूम कर लो। तो ये प्रोसेस है ओवरऑल। तो हम उल्टा नहीं कर सकते ना कि पहले यहाँ से कैलकुलेट कर लो, यही तो लास्ट में वैलिडेट करना है हमें कि इस वेलोसिटी के बराबर आनी चाहिए कैनेडी वाली। ठीक है, स्टेप 2 में चलते हैं, ट्रायल 2 में चलते हैं। ट्रायल 2 का स्टेप 2, हाँ, ये क्वेश्चन तब करना है, मतलब करना तो है ही एग्जाम में, लेकिन ट्रायल जो है वो दो करने हैं बस आपको, मेंस में दो ट्रायल करने हैं, that's it. दो में भी अगर एग्जामिनर को नहीं समझ में आता है ना तो कोई बात नहीं, उसको थोड़ा डिस्काउंट दे दो कि भाई कोई दिक्कत नहीं है, काट लो नंबर, तुम भी क्या याद रखोगे किससे पाला पड़ा, क्योंकि एग्जाम में टाइम की बहुत इंपॉर्टेंस है, ठीक है, टाइम का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है एग्जाम के अंदर। आपने जितना टाइम सेव करके जितने मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट किए उतना ही आप सिलेक्शन के नज़दीक जाएंगे। चलिए देखें स्टेप टू में चलें, डेप्थ ऑफ फ्लो आ गया। स्टेप टू क्या कहेगा? स्टेप टू कहेगा एरिया कितना चाहिए, एरिया रिक्वायर्ड हो जाएगा क्यू बाय we not से। क्यू की वैल्यू आपके पास five metre cube per second, V naught की वैल्यू zero point three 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 nine, जहां से वैल्यू हमारी आई fourteen point nine seven five, fourteen point nine seven four five या फिर फाइव लिख लेते हैं, इतने मीटर स्क्वायर एरिया आ गया, इतना एरिया चाहिए होगा हमें। अब चलते हैं स्टेप थ्री। स्टेप थ्री कह रहा है कि एरिया की वैल्यू होगी B Y plus B Y plus area का हम सेम फार्मूला यूज कर सकते हैं जो पहले हमने लिखा था, B Y plus Y square by two, B Y plus Y square by two, fourteen point fourteen point nine seven five metre square is equal to B की वैल्यू पता करनी है, वाई की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव लेनी है, इसका स्क्वायर डिवाइड बाई टू। यहाँ से बी की वैल्यू बताएं, बी कितना आया, बी की वैल्यू आ जाएगी twenty two point seven one three, twenty two point seven one three. Done. जब बी की वैल्यू आ गई तो वेटेड पेरीमीटर, Wetted perimeter P is equal to B plus Y root five, B की वैल्यू 22.713 प्लस Y की वैल्यू, Y कितना है 0.65 रूट फाइव, वेटेड पेरीमीटर आ जाएगा यहाँ से। Wetted perimeter 22.713 plus 0.65 into root five, 24.166, ये वेटेड पेरीमीटर आ गया हमारा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में step 4, hydraulic radius. Hydraulic radius is equal to area of flow upon wetted perimeter. Area of flow 22.713, wetted perimeter 24.166, 0.9398, hydraulic radius आ गई 0.9398। Step 5, velocity, velocity as per Chezy's formula. Chezy के फॉर्मूला के अकॉर्डिंग अगर वेलोसिटी की बात करेंगे तो C root R S, C की value 30 into root of R की वैल्यू 0.9398 इंटू एस की वैल्यू 1 बाई फाइव थाउजेंड। 1 बाई फाइव थाउजेंड कहाँ से आई थी? क्योंकि क्वेश्चन में हमें ये दे रखा था कि the channel has a bed slope of 0.2 metre पर किलोमीटर, यानी कि 0.2 मीटर पर किलोमीटर, तो 1 बाई फाइव थाउजेंड आ गया था यहाँ से। यहाँ से सॉल्व करने पर वेलोसिटी कितनी आ रही है? यहाँ से सॉल्व करने पर वेलोसिटी 0.9398 बाय 5000, इसका रूट इंटू थर्टी पॉइंट कितनी वैल्यू आई?
अच्छा यहाँ गड़बड़ कर दी हमने, हाइड्रोलिक रेडियस गलत ले लिया, हाइड्रोलिक रेडियस गलत है, एरिया ऑफ फ्लो ही लेना था 14.975, 14.975, वेटेड पेरीमीटर 24.166, हाइड्रोलिक रेडियस की वैल्यू हमें 14.975 डिवाइडेड बाय 24.1166, तो 0.619 आनी चाहिए थी, 0.6196, 0.6196, 0.6196। अब सॉल्व करते हैं इसे। Divide by 5000 raise to the power 0.5 multiplied by 30, 0.3339, exact same. तो आपने बोला कि since V is equal to V naught, therefore our design is okay. Main main बातें क्या हैं कि बेड विड्थ की वैल्यू जो क्वेश्चन में हमसे पूछा वो थी 24, बेड विड्थ की वैल्यू 22.713, ये बेड विड्थ आपको यूज़ करनी है। साइड स्लोप और बाकी चीज़ें तो क्वेश्चन में दे रखी हैं, तो इतना ज़्यादा हमारा रोल नहीं है उसमें। हमारा रोल बेड विड्थ और डेप्थ ऑफ फ्लो, ये दो चीज़ें डिज़ाइन करने में था कि डेप्थ ऑफ फ्लो। इस क्वेश्चन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट जो सी का फॉर्मूला पुट करना है आपको, इस क्वेश्चन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट जो ये सी का फॉर्मूला पुट करना है, ये लिख लीजिएगा आप। ये लास्ट है ना, state the factors on which the value of C will be depend, C will depend, तो ये वाला फॉर्मूला लिखना है इस क्वेश्चन में और तब आपका क्वेश्चन कंप्लीट होगा। एज्यूम कितना करना है कैसे पता चलेगा। अब देखो ये सेकंड में 0.65 ही क्यों लिया, तो ये तो एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, ठीक है। आप जैसे जैसे क्वेश्चंस करेंगे तो आपको एक आइडिया लगेगा, नहीं भी लगेगा तो भी दो स्टेप करके आने एग्जाम में, दैट्स इट। आपके स्टेप सही होने चाहिए। अगर दो में भी नहीं आए, दो ट्रायल में नहीं आ रहा ना, फर्स्ट ट्रायल किया सेकंड ट्रायल नहीं किया, नहीं आई वैल्यू, तो लिख लीजिएगा repeat similarly, repeat the step similarly to obtain a relation such that इसकी वैल्यू इज इक्वल टू इसकी value, V equals to V naught. तब तक करते रहें जब तक ऐसा नहीं आ जाए, तो एग्जामिनर को पता लग जाएगा हाँ आपको डेप्थ पता है, एज्यूम कैसे करनी है, फिर उसके बाद स्टेप बाय स्टेप सारे स्टेप्स आपको पता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही करते हैं। ये हमारा पहला मेथड कवर हो गया Kennedy का, और ये क्वेश्चन होमवर्क में लिख लीजिएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, मैनिंग्स फार्मूला यूज़ करना है, मैनिंग्स फार्मूला यूज़ करके आपका आंसर आ जाएगा। ये होमवर्क में आपको करना है। मेरा नाम है Sandeep Jyani, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर सकते हैं। अगर इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर सकते हैं। अगर आपने अपनी ऐप जो है वो अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, जिस पे आपको इस सेशन की PDF भी मिल जाएंगी और जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स, नोटिफिकेशन सब कुछ है वो ऐप पे आपको मिल जाएगी। TELEGRAM CHANNEL अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो at the rate S S R J Y A N I Telegram channel आएगा, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद वहाँ पे आपको कोर्स दिखाई देगा, इस कोर्स पे आप जा सकते हैं। ये कोर्स प्री टू मेन सब कुछ कवर करेगा, टेक्निकल, नॉन टेक्निकल, एवरीथिंग सब कुछ इंक्लूडेड होगा एक सिंगल कोर्स के अंदर। इसकी व्यू डिटेल्स में जाके आपको यूज़ कूपन कोड का ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ यूज़ कर सकते हैं NEWSTART, जिससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ मिलेगा। Thank you so much, see you again in next session. और आप लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद आप अपने वैल्यूएबल कमेंट्स या फीडबैक जो है वो नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। जब लाइव स्ट्रीम खत्म हो जाए, ये लाइव चैट खत्म हो जाए और कमेंट्स वाला सेक्शन ओपन हो जाए, तब आप कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you so much, see you again in next session, जिसमें हम लेसी के अकॉर्डिंग डिजाइन करेंगे। Take care, bye bye.